हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम Directorate of education की तरफ से दी जाने वाली क्रियाकलाप नंबर 32 करेंगे, जो कि क्लास थर्ड टू फिफ्थ के लिए है। यहाँ स्टूडेंट आप अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पे अपने टीचर का नाम लिखेंगे और यहाँ पे आप अपना क्लास और उसका सेक्शन लिखेंगे। ये वर्कशीट स्टूडेंट 11 अगस्त 2020 की है। तो शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले स्टूडेंट्स प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आइए देखते हैं आज की वर्कशीट में क्या है। सच्ची खुशी। मोनिका का जन्मदिन आने वाला था। उसने अपने मम्मी पापा को बताया कि उसे अपने जन्मदिन पर सच्ची खुशी तभी मिलेगी जब उसे तोहफे के रूप में पिंजरे में बंद तोते दिए जाएं। वह उन तोतों को बोलना, सीखना, हरी मिर्च खिलाना और उनसे बातें करना चाहती थी। उसके माता-पिता ने उसे बहुत समझाया पर वह नहीं मानी। मोनिका क्या चाहती थी? पिंजरे में तोते चाहती थी, जो क्या है उसे वो हरी मिर्च खिलाना, बोलना, सिखाना, ये सब उसे पसंद था। इस खुशी का इंतज़ार करते करते वह कब सो गई उसे पता ही नहीं चला। उसने सपने में देखा कि दो पक्षी रो रहे थे। उसने उनसे रोने का कारण पूछा। अब उसने क्या देखा? एक सपना देखा जिसमें क्या थे? दो पक्षी रो रहे थे। तो उन्होंने बताया कि कल से उन्हें पिंजरे में रहना पड़ेगा, वे पिंजरे में नहीं रहना चाहते। पक्षी क्या कह रहे हैं, तोते क्या कह रहे हैं यहाँ पे कि उन्हें पिंजरे में नहीं रहना। उसकी, उनकी असली खुशी तो आसमान में पंख पसार कर उड़ने में है। वो क्या चाहते थे? आसमान में उड़ना चाहते थे। वे तो पेड़ों की टहनियों पर बैठकर गाना गाना चाहते थे। पक्षी क्या है, पक्षी कभी पिंजरे में नहीं रहना चाहता। वो क्या चाहता है? आसमान में, खुले आसमान में उड़ना चाहता है, पेड़ों की टहनियों पर गाना चाहता है। इसीलिए वो रो रहे थे कि कल से उनकी आज़ादी छिन जाएगी। उस सपने को देखकर मोनिका की नींद खुल गई। अब क्या हुआ, मोनिका को तो सपना आ रहा था, उसकी नींद खुल गई और उसे एहसास हुआ कि अगर मैंने भी इन तोतों को अगर इस पिंजरे में रख दिया तो उनकी भी आज़ादी क्या होगी, छिन जाएगी और वो भी क्या होंगे, उड़ नहीं पाएंगे आसमान में, टहनियों पर गीत नहीं गा पाएंगे। आज उसका जन्मदिन है। उसने देखा कि उसके मम्मी पापा उसके लिए पिंजरे में दो तोते लेकर आए हैं, क्योंकि उसने विश मांगी थी ना अपने मम्मी पापा से, तो उसके मम्मी पापा ने क्या किया, उसके लिए पिंजरे में दो तोते लेकर आए। मोनिका बाहर गई और उसने पिंजरे का दरवाज़ा खोल दिया। मोनिका ने क्या किया, पिंजरे का दरवाज़ा खोल दिया। दोनों तोते उड़ गए। मम्मी पापा उसे हैरानी से देखते रहे। मम्मी पापा को क्या हुई, बहुत हैरानी हुई कि अभी तो ये हमसे मांग रही थी कि तोहफा लाकर दो तोते जो पिंजरे में रहे, और आज उसने ये खोल दिया है। क्यों? क्योंकि उसे समझ में आ गया है कि जो पक्षी है उन्हें हमें पिंजरे में नहीं रखना है, उन्हें आज़ाद रहने दो, उन्हें अपनी ज़िंदगी जीने दो।
उन्हें पंख फैलाकर आसमान में उड़ना अच्छा लगता है, पेड़ों की टहनियों पर गीत गाना अच्छा लगता है, इसी में उनकी असली खुशी है। तो हमें कभी भी किसी पक्षी को पिंजरे में बंद करके नहीं रखना चाहिए। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिली बेटा? कि हमें कभी भी पिंजरे में बंद करके पक्षी को नहीं रखना है। ठीक है, तो आइए बच्चे अब इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। क्या क्वेश्चन है देखिए पहले, मोनिका के माता पिता उसे हैरानी से क्यों देख रहे थे? क्यों देख रहे थे मोनिका के मम्मी पापा उसे हैरानी से? उसने क्या किया था? जो पिंजरे का दरवाज़ा खोल दिया था जिससे दोनों तोते उड़ गए थे, इसीलिए मोनिका के मम्मी पापा क्या कर रहे थे, उसे बहुत हैरानी से देख रहे थे। तो करते हैं आइए इसका आंसर कि कैसे लिखेंगे हम इसे। तो देखते हैं स्टूडेंट क्या है इसका आंसर। जब मोनिका ने पिंजरे का दरवाज़ा खोल दिया और दोनों तोते उड़ गए, तब मोनिका के मम्मी पापा हैरान होकर मोनिका को देखने लगे। हमने अभी देखा था ना क्या किया था, मोनिका ने पिंजरे का दरवाज़ा खोल दिया था जिससे दोनों तोते क्या थे, उड़ गए थे, जिससे कि मोनिका के मम्मी पापा को हैरान होकर मोनिका को देखने लगे। ठीक है, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं स्टूडेंट। देखिए देखिए क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। मोनिका ने पिंजरे का दरवाज़ा क्यों खोल दिया था? क्यों खोल दिया था मोनिका ने? क्योंकि उसे सपना आया था, उसे एहसास हुआ कि पक्षियों को कभी पिंजरे में नहीं रखना चाहिए, इसलिए उसने क्या किया था, पिंजरे का दरवाज़ा खोल दिया था। मोनिका ने पिंजरे का दरवाज़ा इसलिए खोल दिया क्योंकि उसे एहसास हो गया था कि तोते पिंजरे में नहीं रखना चाहिए, कि हमें क्या है, तोतों को पिंजरे में नहीं रखना चाहिए। उनकी असली खुशी खुले आसमान में पंख फैलाकर उड़ने में है और पेड़ों की टहनियों पर गाना गाने में। उसे ये एहसास हो गया था कि क्या है, तोते को पिंजरे में, उसे क्या था, उसे एहसास हो गया था कि उसे तोतों को पिंजरों में नहीं रखना है, वो नहीं रखना चाहती थी अब तोतों को पिंजरों में। क्यों? क्योंकि उनकी असली खुशी किसमें थी, खुले आसमान में उड़ने में, पंख फैलाकर उड़ने में और पेड़ों की टहनियों पर गाना गाने में। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। पक्षियों के अलावा इंसान और किन किन जानवरों को पिंजरों में बंद करता है? किन किन जानवरों को पिंजरों में बंद करता है? आपने पिंजरे में बंद जानवर कहाँ कहाँ देखे हैं? क्या ऐसा करना सही है? क्या पिंजरे में रखना जानवरों को सही है? बिल्कुल सही नहीं है बेटा, हम पिंजरों में जानवरों को नहीं रख सकते क्योंकि उन्हें भी आज़ादी से ज़िंदगी जीने का हक है। हम किसी भी पक्षी को या किसी भी जानवर को कभी भी पिंजरे में नहीं रख सकते, नहीं रखना चाहिए हमें। शेर, भालू, बंदर, चिंपांजी, हाथी आदि बहुत से जानवरों को बड़े पिंजरों में रखा जाता है। इन जानवरों को मैंने चिड़ियाघर के पिंजरे में देखा है। देखा होगा आप लोग भी चिड़ियाघर गए होंगे कभी, तो आपने भी देखा होगा इन जानवरों को कहाँ रखा जाता है, पिंजरे के अंदर। यह बिल्कुल भी सही बात नहीं है क्योंकि इससे जानवरों की आज़ादी छिन जाती है। इससे क्या होता है, उन्हें अगर जंगलों में रखा जाए तो क्या होगा, वो आराम से अपनी मर्जी से घूमेंगे, लेकिन अगर उन्हें पिंजरे में रख देते हैं तो वो क्या हो जाएंगे, पिंजरे में कैद हो जाते हैं, उनकी आज़ादी क्या हो जाती है, छिन जाती है। इसलिए हमें कभी भी जो चिड़ियाघर है या हमें कभी भी किसी भी जानवर को पिंजरे में नहीं रखना चाहिए। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं स्टूडेंट्स।
क्या लिखा है नेक्स्ट क्वेश्चन में? सभी को अपनी आज़ादी प्यारी है। प्यारी है ना, आप लोगों को भी अपनी आज़ादी प्यारी है, आराम से घूमना फिरना। सोचो अगर आपको किसी कमरे में बंद कर दिया जाए तो आपको भी कितनी प्रॉब्लम होगी ना। तो क्या कह रहा है, सभी को आज़ादी प्यारी है। इस विषय पे कोई कविता लिखकर याद कीजिए। तो पहले कविता लिखनी है, फिर उसे याद करनी है। तो स्टूडेंट आप अपनी तरफ से भी कोई अच्छी सी कविता बना सकते हैं, और बाकी मैं आपको ये करवाती हूँ। ये कविता छोटी सी एक अच्छी सी कविता है। देखिए क्या है कविता बच्चे। पिंजरे में ना रखना तुम, मुझको प्यारी है आज़ादी। क्या कह रहा है? पिंजरे में ना रखना तुम, मुझको प्यारी है आज़ादी। अपने पर फैलाऊंगी, यहाँ पे ये नहीं आएगा बेटा, क्या आएगा? अपने पर फैलाऊंगी, सपने सच कर जाऊंगी। बहुत दूर है मंजिल मेरी, उसको मैं पा जाऊंगी। पिंजरे में ना रखना तुम, मुझको प्यारी है आज़ादी। ठीक है स्टूडेंट, हम एक बार फिर से इसको पढ़ते हैं और आप लोगों को इसे याद करना है बच्चे, लिखना भी है अपनी नोटबुक में, उसके अलावा इसे याद भी करना है। देखो क्या कह रहा है, पिंजरे में ना रखना तुम, मुझको प्यारी है आज़ादी। अपने पर फैलाऊंगी, सपने सच कर जाऊंगी। बहुत दूर है मंजिल मेरी, उसको मैं पा जाऊंगी। पिंजरे में ना रखना तुम, मुझको प्यारी है आज़ादी। ठीक है स्टूडेंट, सबको आज़ादी प्यारी है ना, तो इसी तरह ये हमने एक पोएम बनाई है, इससे कविता को आप अच्छे से याद करिएगा और अपनी नोटबुक में लिख लीजिएगा और अपनी वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइएगा। और प्लीज़ मेरे चैनल को बेटा सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.